हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं सुरेंद्र कुमार, आपका अपना यूट्यूब चैनल नर्सिंग पाठशाला में आपका स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज फिर से एक बार आपके सामने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आ रहे हैं जो आपके C H O, C R P F या फिर नॉर्सेट के एग्जाम में आने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़िए और अगर आपको आंसर आ रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। और हाँ फ्रेंड्स, आपको हमारा चैनल कैसा लग रहा है वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, ताकि हम आपके लिए और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आ सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पे दिया गया है कि the human body contain percentage of water. ठीक है फ्रेंड्स, क्या है फर्स्ट क्वेश्चन कि ह्यूमन बॉडी के अंदर कितना परसेंट वाटर होता है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो ह्यूमन बॉडी है उसके अंदर नॉर्मली 60% वाटर प्रेजेंट होता है। कितना परसेंट होता है फ्रेंड्स? 60% जो फ्लूइड है वो बॉडी के अंदर प्रेजेंट होता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें से जो 60% है इसका 66% तो होता है इंट्रासेलुलर फ्लूइड और बाकी जो आपका 33% होता है वो होता है आपका एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड। ठीक है फ्रेंड्स, जो आपका एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है वो 33% होता है और इंट्रा सेलुलर फ्लूइड होता है वो 66% होता है। किसका? 60% का। और ये 60% क्या है, बॉडी के अंदर टोटल फ्लूइड कितना होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन ए के अंदर है 40%, ऑप्शन बी के अंदर है 55%, ऑप्शन सी के अंदर है 70% और ऑप्शन डी के अंदर है 90%। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, option B is right answer, 55%। क्यों? क्योंकि 60% नहीं दिया गया है तो उसके जो आइडियली जो रेंज है वो अपने को देखनी होती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या करना आपको, option B is right answer. Next question, in a healthy 70 kg adult male the intracellular fluid volume is. क्या है कि एक हेल्दी मेल है जिसका वेट कितना है फ्रेंड्स, 70 केजी है, और उस 70 केजी के अंदर अब आपको क्या करना है, इंट्रासेलुलर फ्लूइड आपको बताना है। क्या बताना है, इंट्रासेलुलर फ्लूइड। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, सबसे पहले सेवेंटी परसेंट, सॉरी, सेवेंटी के जी का जो पर्सन है, जो मेल पेशेंट है, उसके अंदर क्या करना है आपको, उसका टोटल बॉडी फ्लूइड निकालना है। टोटल बॉडी फ्लूइड निकालने के लिए कितना बताया था मैंने कि उसका कितना होता है, 60%। टोटल बॉडी फ्लूइड कितना होता है, 60%। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, 70 के जी का कितना 60% निकालना है। तो 70 के जी का 60% कितना होगा फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूँ कि 70 के जी का 60% होता है फ्रेंड्स 42 लीटर। कितना होगा? 42 लीटर। यहाँ पे अपन ने इनको कैलकुलेट किया तो 42 लीटर कि, किसका आया? 70 केजी का 60 परसेंट। ठीक है फ्रेंड्स, 70 केजी का 60 परसेंट कितना है? 42 लीटर। अब अपने को क्या करना है? 42 का 66 परसेंट करना है। ये जो 42 अपने पास आया है, जो 42 आया है वो क्या है फ्रेंड्स? जो 42 अपने पास आया है वो टोटल बॉडी फ्लूइड है, बॉडी के अंदर कितना फ्लूइड है। इस 42 का जो अभी मैंने पहले बताया था कि 66 तो होता है इंट्रासेलुलर और 33 होता है एक्स्ट्रा सेलुलर। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अपने को इंट्रासेलुलर पूछा है तो अपने को 66 परसेंट निकालना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अपना 42 का 66 परसेंट कितना होगा? 42 into sixty six percent upon इनको किससे 100 से डिवाइड कर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो अपन इसको 100 से डिवाइड करेंगे तो इसका जो नॉर्मल है, अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो इसका नॉर्मली कितना आएगा? 77 पॉइंट समथिंग आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, 77 पॉइंट इसके समथिंग आएगा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? इंट्रासेलुलर जो फ्लूइड है वो क्या होगा? ऑप्शन ए के अंदर है 42 लीटर, ऑप्शन बी के अंदर है 28 लीटर, ऑप्शन सी के अंदर है 14 लीटर और ऑप्शन डी के अंदर है thirty five, three point five litre. ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? अपना इंट्रासेलुलर फ्लूइड कितना आ रहा था? 27.7। ठीक है, तो यहाँ पे आइडियली क्या होगा? 28 लीटर अपना क्या होगा? राइट आंसर होगा। ऐसे ही फ्रेंड्स अगर अपन को क्या देखा जाए, इसका 33% देखा जाए, जो अपने 42 लीटर आया था उसका अगर 33% देखा जाए तो आप इसका 33% भी निकाल सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, इसी से सेम एज फॉर्मूला से आप इसका 42 into thirty three upon hundred और इससे आप डिवाइड करके इसका भी आप निकाल सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, जो इंट्रासेलुलर फ्लूइड है वो ज़्यादा होता है जबकि एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है वो कम होता है। वन थर्ड जो है वो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होता है और टू थर्ड कौन सा होता है? इंट्रासेलुलर फ्लूइड। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका option B is right answer. ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, Which among the following type of people have highest concentration of water in their body? बहुत अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बहुत बार पूछा जाता है ये question, very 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 important question है, बहुत बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि कौन से टाइप के पर्सन्स के अंदर बॉडी के अंदर वाटर है वो ज़्यादा पाया जाता है। तो क्या है कि जो मोटे होते हैं उनमें पाया जाता है या ज़्यादा पतले होते हैं। तो एक तो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि हमेशा जो मेल होता है, कौन फ्रेंड्स, मेल कैंडिडेट जो है उसके अंदर फ्लूइड ज़्यादा होगा then the फीमेल। फीमेल की तुलना के अंदर मेल के अंदर क्या होगा फ्रेंड्स, ज़्यादा आपको वाटर फ्लूइड होगा। तो अब यहाँ पे अपने को देखना है कि मेल और वुमेन दो आपको ऑप्शन में दिए गए हैं, तो मेल तो कन्फर्म है। अब उस मेन में भी देखना है कि किसमें फ्लूइड ज़्यादा पाया जाता है। तो यहाँ ऑप्शन ए के अंदर है फैट मैन, ऑप्शन बी में लीन मैन, ऑप्शन सी में फैट वुमेन और ऑप्शन डी में लीन वुमेन। तो लीन का मतलब क्या होता है, थिन जो होते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए क्या होगा friends. Option B is right answer. जो लीन मैन होते हैं उनके अंदर क्या होता है, बॉडी फ्लूइड है वो क्या होता है, हाईएस्ट कंसंट्रेशन के अंदर उनमें प्रेजेंट होता है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, the client most at risk for fluid volume deficit. सबसे ज़्यादा फ्लूइड वॉल्यूम डेफिशिएंट होने के चांसेज किस में रहते हैं? अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किस में रहते हैं, फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। ऑप्शन ए है elderly person, option B young adult, option C child और ऑप्शन डी इन्फेंट। इनमें से किसके अंदर सबसे ज़्यादा फ्लूइड वॉल्यूम डेफिशिएंट होने के चांसेज होते हैं? फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो चाइल्ड और इन्फेंट्स होते हैं उनमें फ्लूइड वॉल्यूम है वो ज़्यादा होता है और एल्डरली पर्सन्स होते हैं उनमें फ्लूइड वॉल्यूम है वो कम होता है। आइडियली जो चाइल्ड्स होते हैं उनमें 80% फ्लूइड वॉल्यूम प्रेजेंट होता है। कितना होता है? 80%, जबकि एडल्ट में मैंने कितने बताया, कितना बताया था आपको, 60%। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या होगा, एल्डरली पर्सन। एल्डरली पर्सन क्यों होते हैं? क्योंकि फ्रेंड्स एल्डरली पर्सन इसलिए होते हैं कि उनके अंदर जो रीनल फंक्शंस हैं वो क्या हो जाते हैं, डिक्रीज हो जाते हैं। सबक्यूटेनियस फैट है वो डिक्रीज हो जाती है और जो स्किन है वो थिन हो जाती है, जिसकी वजह से उनमें फ्लूइड का रिटेंशन नहीं हो पाता है और क्या हो जाते हैं उनमें फ्लूइड वॉल्यूम डेफिशिएंट की कंडीशन प्रेजेंट हो जाती है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, option A is right answer. Elderly persons जो है वो क्या होते हैं, यहाँ पे ज़्यादा आपका जो इनमें फ्लूइड वॉल्यूम डेफिशिएंट होने के ज़्यादा चांसेज होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, the maintain of fluid and electrolyte balance is more critical in children than in adult because. क्या क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि जो इलेक्ट्रोलाइट्स का बैलेंस है, फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट्स का जो बैलेंस है वो किसमें ज़्यादा होता है एडल्ट की तुलना में, किस सॉरी इसमें क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट का जो बैलेंस है वो किसके अंदर मेंटेन करना ज़्यादा क्रिटिकल होता है, मतलब ज़्यादा प्रॉब्लम किसमें होती है कि अगर अडल्ट और चाइल्ड्स में से, अगर एक चाइल्ड है और एक अडल्ट है तो उनमें अगर फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट हो गया तो किसमें अपन जल्दी रिकवर कर लेते हैं और किसमें रिकवर नहीं कर पाते हैं। तो फटाफट से ऑप्शन के अंदर आपको क्या ऑप्शन दिए गए हैं, फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। ऑप्शन ए है cellular metabolism is less stable than in adult, the option B है the proportion of water in the body is less than in adult, option C के अंदर है renal function is immature in children below four year, और ऑप्शन डी के अंदर है the extra cellular fluid requirement per unit of body weight is greater than in adult. ठीक है फ्रेंड्स, जो चाइल्ड हैं उनके अंदर क्या होता है, फ्लूइड वॉल्यूम बैलेंस है वो मेंटेन करना थोड़ा सा क्रिटिकल होता है अडल्ट की वजह से। क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, option C is right answer. क्यों होता है उनमें थोड़ा सा क्रिटिकल क्यों होता है? क्योंकि जो चिल्ड्रेंस हैं, चिल्ड्रेन हैं उनके अंदर क्या होता है, जो रीनल है वो क्या होती है, किडनी जो है वो इमेच्योर होती है, जिसकी वजह से फ्लूइड मेंटेन नहीं हो पाता है। और ये मोस्टली कितना होता है, जो फोर ईयर से छोटे बच्चे हैं उनमें रीनल फंक्शन यानी किडनी है वो इमेच्योर होने की वजह से और उनमें क्या नहीं होता है, फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट्स का जो बैलेंस है वो जल्दी से मेंटेन नहीं कर पाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये जो आपकी स्क्रीन पे दिया गया है कि an excessive vomiting and haemorrhage lead to. बहुत ही इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स। और क्या होता है, बहुत बार आरपीएससी के अंदर पूछा जाता है कि ये किस टाइप का जो फ्लूइड वॉल्यूम डेफिशिएंट है वो कैसे हो सकता है। अगर एक पर्सन है जिसको एक्सेसिव से आप वोमिटिंग हो रही है और हेमरेज हो रहा है तो उसको कौन सी कंडीशंस प्रोड्यूस हो सकती है। सीधा सा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, इसका आंसर देना ही नहीं पड़-, पड़ेगा, आप खुद इसका आंसर दोगे। ऑप्शन ए के अंदर है हाइपोवोलेमिया, ऑप्शन बी में over hydration, sorry high hypervolaemia, option C के अंदर फ्लूइड ओवरलोड और ऑप्शन डी के अंदर एडेमा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो क्या होगा, हाइपोवोलेमिया। ठीक है friends, next question, the symptoms of severe dehydration in an adult include all of the following except. यहाँ पे फ्रेंड्स एक्सेप्ट पूछा है, क्या पूछा है, एक्सेप्ट मतलब किसी एक को छोड़ करके। ठीक है, एक्सेप्ट का हमेशा ध्यान रखना है, बाकी तीन सिम्टम्स हैं वो डिहाइड्रेशन के अंदर प्रेजेंट रहेंगे, कोई एक है जो डिहाइड्रेशन में नहीं होगा, तो वो कौन सा होगा, option A decrease thirst, option B dizziness, option C weakness और ऑप्शन डी पाल्पिटेशन। तो यहाँ पे क्या होगा friends, option A is right answer, क्योंकि डिहाइड्रेशन में थ्रस्ट है वो क्या होती है, इंक्रीज होती है, जबकि यहाँ पे दे रखा है डिक्रीज, तो डिक्रीज थ्रस्ट नहीं होती है, तो यह राइट आंसर क्या होगा, डिहाइड्रेशन।
ठीक है friends, next question, which among the following sign and symptoms will be present in a patient with hypovolemia. Hypovolemia के पेशेंट्स के अंदर कौन सा साइन सिम्टम्स है जो प्रेजेंट होगा? तो फटाफट से आप आंसर कमेंट कीजिए फ्रेंड्स। ऑप्शन ए है increase heart rate, option B है हाइपरटेंशन, ऑप्शन सी है बाउंडिंग पल्स, ऑप्शन डी है urine output thirty M L per hour. ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि हाइपरटेंशन होता है increase blood pressure more than 140 to 90 M M of H G, और बाउंडिंग पल्स जो होती है वो क्या होती है, जो, अ, स्ट्रोक वॉल्यूम है, कार्डियक आउटपुट का जो स्ट्रोक वॉल्यूम है वो क्या हो जाता है, उसकी अमाउंट है वो बढ़ जाती है, जिसकी वजह से जो पल्स है वो इजीली फील हो जाती है। ठीक है, उस कंडीशन को बोलते हैं बाउंडिंग पल्स। तो इसमें क-, राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, हाइपोवोलेमिया की कंडीशन है तो यहाँ पे राइट आंसर होगा वो क्या होगा, option A is right answer. ठीक है फ्रेंड्स, जो हार्ट रेट है वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि which of the following assessment finding in is typical of extra cellular fluid loss. ठीक है फ्रेंड्स, तो क्या है कि कौन सा असेसमेंट है जो आप फाइंड करोगे किसमें, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड लॉस के अंदर। ठीक है, तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। ऑप्शन ए के अंदर है friends distended jugular vein, option B के अंदर है elevated haematocrit level, option C के अंदर है रैपिड थ्री डी पल्स और ऑप्शन डी के अंदर है इंक्रीज सीरम सोडियम लेवल। ठीक है फ्रेंड्स, तो क्या होगा अगर एक पेशेंट है, एक क्लाइंट है जिसके अंदर क्या हो रहा है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है वो क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। कौन सा फ्लूइड है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड। कौन सा एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है वो क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। इस बात का हमेशा ध्यान रखना है। ठीक है, तो आप उसके अंदर क्या असेस करोगे, राइट आंसर फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। पीजीआई में दो बार पूछा गया क्वेश्चन है फ्रेंड्स, फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए क्या होगा। तो यहाँ पे राइट आंसर जो होगा फ्रेंड्स वो क्या होगा, रैपिड थ्री डी पल्स। हाँ फ्रेंड्स, अब मैं आपको एक चीज़ और इम्पोर्टेंट बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, थ्री डी, अ, पल्स है वो आपको रैपिड थ्री डी पल्स है वो आपको असेस करने को मिलेगी। लेकिन यहाँ पे इलेवेटेड हीमेटोक्रिट लेवल और सोडियम लेवल ये दोनों भी क्या होंगे, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होने पे क्या होंगे, इनका लेवल भी इंक्रीज होगा। एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड लॉस होगा तो हीमेटोक्रिट और सोडियम लेवल दोनों ही इंक्रीज होंगे। लेकिन यहाँ पे ये राइट आंसर क्यों नहीं हो रहे, ये यहाँ पे राइट आंसर क्यों नहीं हो रहे, क्यों नहीं हो रहे, क्योंकि ये दोनों ही क्या हैं, लेबोरेटरी डायग्नोसिस हैं। दोनों के दोनों क्या हैं, लेबोरेटरी डायग्नोसिस हैं। दोनों को लेबोरेटरी के अंदर डायग्नोस किया जाता है, जबकि जो थ्री डी पल्स है वो क्या है, अपन उसको बिना लेबोरेटरी के भी अपन क्या कर सकते हैं, पाल्पेशन मेथड से उसको अपन फील कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, Thready pulse, elevated haematocrit level और इंक्रीज सोडियम लेवल भी सही है, लेकिन ये क्या है, लेबोरेटरी वैल्यू है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, I hope this question is identified by you. ये क्वेश्चन आपके द्वारा पहचान लिया गया, समझ लिया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, which one of the following is not true regarding fluid volume deficit. ठीक है फ्रेंड्स, तो इनमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो फ्लूइड वॉल्यूम डेफिशिएट के रिगार्डिंग सही नहीं है। तो ऑप्शन ए क्या है friends, acute loss of 0.5 kg of body weight percent represent five hundred M L of fluid loss. Option B, a postural hypotension of 15 mm of Hg indicate fluid volume deficit. Option C, evaluation of tongue turgor is more valid than skin turgor. और option D, urine specific gravity is 1.010। ठीक है फ्रेंड्स, तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जो फ्लूइड वॉल्यूम डेफिशिएट है इसके रिगार्डिंग सही कौन सा नहीं है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो क्या होगा, option C is right answer. जो स्किन ट्रिगर है वो क्या होगा, मोर वैलिड नहीं है then the skin trigger. ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, in which of the following condition the patient will have flushed dry skin. कौन सी कंडीशन के अंदर जो पेशेंट की स्किन है वो फ्लैश्ड और ड्राई स्किन रहेगी। फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए फ्रेंड्स कि कौन सी कंडीशन के अंदर जो स्किन है वो ड्राई और फ्लैश्ड रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। इजी क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है इडिमा, ऑप्शन बी है शॉक, ऑप्शन सी है डिहाइड्रेशन और ऑप्शन डी है ओवर वोलेमिया। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन की कंडीशन के अंदर क्या होता है, फ्लैश सॉरी डिहाइड्रेशन की कंडीशन में क्या होगा, फ्लैश्ड और ड्राई स्किन है वो प्रेजेंट रहेगी। ठीक है friends, next question, While the nurse is providing a patient's personal hygiene, she observed that his skin is excessively dry. During the procedure, he tell her that he, he is very thirsty. An appropriate nursing diagnosis would be. क्या है कि एक जो नर्स है वो क्या कर रही है, पेशेंट्स की पर्सनल हाइजीन को मेंटेन कर रही है, उसको पर्सनल हाइजीन प्रोवाइड करवा रही है। उस समय वो क्या ऑब्जर्व कर रही है कि स्किन है वो एक्सेसिवली ड्राई है। तो इस प्रोसीजर के अंदर वो क्या करेगी, क्या हो रहा है, और उसको एक्सेसिव से थ्रस्ट यानी प्यास लगी हुई है, तो इसके लिए अप्रोप्रिएट नर्सिंग डायग्नोसिस क्या होगा।
तो ऑप्शन ए है potential for impaired skin integrated integrity related to altered gland gland function. Option B है potential for impaired skin integrity related to dehydration. Option C है impaired skin integrity related to dehydration और ऑप्शन डी है impaired skin integrity integrity related to altered circulation. तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो क्या होगा? Option C is right answer, impaired skin integrity related to dehydration. ये क्या होगा यहाँ पे राइट आंसर होगा, क्योंकि नर्सिंग डायग्नोसिस है वो according to Nanda impaired skin integrity ही बनता है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, when providing a patient's hydration status a nurse would initiate. आप एक पेशेंट को हाइड्रेशन स्टेटस प्रोवाइड करवा रहे हो तो एक नर्स है वो सबसे पहले क्या करेगी? तो provision of variety of fluids, provide ice sips, option C है give fluid on patient's demand और ऑप्शन डी है मेंटेन इनफ्लो एंड आउटफ्लो। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हाइड्रेशन स्टेटस मेंटेन करने के लिए हमेशा अपने को क्या करना होता है, जितना फ्लूइड अपन दे रहे हैं उतना फ्लूइड अपने को वापस मिल रहा है कि नहीं, वो अपन क्या करते हैं, मेजर करते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर वो होगा, वो क्या होगा, option D is right answer, maintain inflow and outflow. ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, fluid balance is best monitored by same as जो आपको जस्ट पहले वाला क्वेश्चन था उसी के अकॉर्डिंग है फ्रेंड्स। फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि fluid volume is best monitored by, fluid volume जो है उसको अपन किसके द्वारा मॉनिटर कर सकते हैं, डेली वेट के द्वारा, स्किन टर्गर के द्वारा, कैपिलरी रिफिल के द्वारा या फिर इनटेक एंड आउटपुट के द्वारा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, option D is right answer. फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए अगर आपको क्वेश्चन आ रहा है फ्रेंड्स, तो आप बिना किसी झिझक के आप क्या कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। ये ज़रूरी नहीं है कि आपके सारे क्वेश्चन सही हों, लेकिन गलती करने के बाद ही क्या होता है, सही किया जाता है। एक बार गलती हो गई कोई बात नहीं, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं वो क्या करते हैं, कमेंट नहीं करते हैं, सोचते हैं हमारा गलत हो जाएगा, कोई बात नहीं, गलत भी इंसान, गलती भी इंसान से ही होती है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पे दिया गया है, फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। When plasma enters the tissue it is called, जब प्लाज्मा टिश्यू के अंदर इंटर होता है तो उसे कौन सा फ्लूइड बोला जाता है? Option A interstitial fluid, option B lymph, sorry option B blood, option C lymph और ऑप्शन डी कैपिलरी। तो क्या होता है फ्रेंड्स, जो टिश्यूज होते हैं उनके अंदर जो फ्लूइड प्रेजेंट होता है, टिश्यूज के अंदर का जो फ्लूइड है वो कौन सा होता है, Option A is right answer, interstitial fluid. जो सेल्स है और उस सेल्स, ये क्या है, एक सेल्स है। टिश्यूज क्या होते हैं, ग्रुप ऑफ सेल्स। तो ये क्या हुए, एक बहुत सारी जो सेल्स हैं उनका ग्रुप हुआ और इस सेल्स के बीच के अंदर यहाँ पे जो फ्लूइड प्रेजेंट रहेगा ये क्या कहलाएगा, इंटरस्टिशियल फ्लूइड। ठीक है फ्रेंड्स, और ये क्या होता है, जो टिश्यूज के बीच का फ्लूइड है वो क्या होता है, इंटरस्टिशियल फ्लूइड। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, इंटरस्टिशियल फ्लूइड। ठीक है friends, next question, which type of solution causes water to shift from cell to plasma. कौन सा जो टाइप का फ्लूइड है वो वाटर को सेल से प्लाज्मा के अंदर शिफ्ट करता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बहुत बार पूछा जाता है। फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। एल्केलाइन है, आइसोटोनिक है, हाइपोटोनिक है और हाइपरटोनिक। तो कौन से टाइप का जो फ्लूइड है, जो आपका जो फ्लूइड है उसको सेल्स से प्लाज्मा के अंदर शिफ्ट करता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा friends, option D is right answer. जो हाइपरटोनिक फ्लूइड है वो क्या करता है, सेल्स के अंदर का जो फ्लूइड है उसको बाहर निकालता है और प्लाज्मा के अंदर शिफ्ट करने के लिए यूजफुल होता है, जिससे क्या होता है, इंट्रासेलुलर फ्लूइड प्रेशर है वो क्या होता है, कम होता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बारे में अपन डिटेल से पढ़ेंगे जब अपना क्या होगा, इलेक्ट्रोलाइट और इलेक्ट्रोलाइटिक जो अपनी यूनिट आएगी उसके अंदर अपन पढ़ेंगे। फ्लूइड वॉल्यूम डेफिशिएंट की जो यूनिट आएंगी उसमें से क्वेश्चन आएंगे, तो आपको इसमें डिटेल से इसके बारे में आपको समझाया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, fluid overload in a patient may cause. Fluid overload एक पेशेंट के अंदर हो रहा है तो उसका, उसकी वजह से क्या हो सकता है। अगर किसी पेशेंट के अंदर फ्लूइड वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है तो उसकी वजह से कौन सी कंडीशन है वो प्रोड्यूस हो सकती है। ऑप्शन ए के अंदर एंजियो इडिमा, ऑप्शन बी के अंदर पेरिफेरल इडिमा, ऑप्शन सी के अंदर पल्मोनरी इडिमा और ऑप्शन डी के अंदर सेरिब्रल इडिमा। तो यहाँ पे राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा फ्रेंड्स, फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए क्या होगा friends. Option C is right answer, pulmonary oedema. Pulmonary oedema क्या होता है फ्रेंड्स, जब बॉडी के अंदर फ्लूइड वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है, बॉडी के अंदर फ्लूइड वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है तो उस कंडीशन में फ्लूइड कहाँ चला जाता है, लंग्स के अंदर जो एयर स्पेस है कहाँ चला जाता है, लंग्स के अंदर जो एयर स्पेस है उसके अंदर प्रेजेंट हो जाता है, क्योंकि बॉडी में फ्लूइड ज़्यादा होता है तो वो लंग्स में जाएगा और वहाँ से एयर का की जगह है वो कवर कर लेगा, उससे क्या होगा, डिस्निया की कंडीशन भी प्रोड्यूस हो सकती है। इसलिए क्या होगा, पल्मोनरी इडिमा, अगर पेशेंट को ओवरलोड है तो फ्लूइड ओवरलोड, तो उसकी वजह से पल्मोनरी इडिमा होने के चांसेज ज़्यादा होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, Pulmonary oedema. Next question है friends, a child is on IV fluid therapy, which among the following suggest fluid overload. एक जो बच्चा है उसके अंदर क्या हो रहा है, आईवी फ्लूइड थेरेपी चल रही है और उसमें कौन सा इंडिकेशन है जो आपको सजेस्ट करेगा कि इसमें फ्लूइड ओवरलोड हो रखा है। अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसमें ध्यान देने वाली बात ये है कि जो बच-, चिल्ड्रेन है वो ये तो समझ नहीं पाएगा ना कि उसको क्या हो रहा है, अ, वो खुद तो बोल नहीं पाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, वो कभी खुद नहीं बोल पाएगा, तो उसको अपने को सिर्फ एक इंडिकेशन है उसके द्वारा ही अपने को आइडेंटिफाई। अडल्ट होगा तो अडल्ट तो अपने को आराम से बोल के बता देगा कि मेरे को, अ, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है कि क्या प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन चाइल्ड है वो बता नहीं पाएगा, उसलिए आपको एक सिम्टम्स है वो देखना होगा। तो इसमें क्या होगा, ऑप्शन ए के अंदर वर्सनिंग डिस्निया, ऑप्शन बी के अंदर फीवर, ऑप्शन डी के अंदर नोजिया वोमिटिंग और ऑप्शन डी के अंदर सनकन आई। तो यहाँ पे क्या होगा फ्रेंड्स, जो राइट आंसर होगा वो होगा option A is right answer, worsening dyspnoea. Worsening dyspnoea क्या होता है फ्रेंड्स, जो चाइल्ड है उसके अंदर आईवी फ्लूइड लग रहा है, ओवरलोड हो रहा है, तो उसमें वर्सनिंग डिस्निया प्रेजेंट होगा। वर्सनिंग डिस्निया क्या होगा, डिस्निया क्या होता है फ्रेंड्स, डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग, और वर्सनिंग का मीन्स क्या होता है, एज ए क्या होता है, शॉर्ट, मतलब ब्रीथिंग में प्रॉब्लम होगी और जो रेस्पिरेशन है वो बिल्कुल शॉर्ट हो जाएगा, छोटे छोटे रेस्पिरेशन लेना स्टार्ट कर देगा, उस कंडीशन को बोलते हैं वर्सनिंग रेस्पिरेशन। क्यों? क्योंकि उसमें फ्लूइड ओवरलोड हो रहा है और पल्मोनरी इडिमा हो रहा है, जिसकी वजह से फ-, अ, जो रेस्पिरेटरी रेट है वो क्या हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है, डिस्निया हो जाता है। ठीक है, ये अपने को देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, a nurse is assigned to care for group of client. On overview of the patient medical record the nurse determine that which client is at risk for fluid volume excess. ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे क्या है कि एक नर्स है जो एक क्लाइंट का एक ग्रुप है जिसके अंदर क्या हो रहा है, सभी का मेडिकल रिकॉर्ड चेक कर रही है और नर्स देख रही है कि इनमें से कौन सा जो पेशेंट है वो फ्लूइड वॉल्यूम एक्सेस होने के चांसेज ज़्यादा हो सकते हैं। क्या पूछा है कि कौन सी कंडीशन के पेशेंट्स हैं जिनमें फ्लूइड वॉल्यूम ज़्यादा हो सकता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। ऑप्शन ए है the patient with ileostomy, option B है the patient with renal failure, option D है द पेशेंट ऑन डायूरेटिक्स और ऑप्शन डी है the client on GI suctioning, gastrointestinal suctioning. तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा friends, option B is right answer, the patient with renal failure. Friends मैं आपको एक इम्पोर्टेंट बात और बता देना चाहता हूँ कि ये जो क्लाइंट विद रीनल फेलियर है यानी रीनल फेलियर की कंडीशन में ही क्या होगा, फ्लूइड वॉल्यूम एक्सेस होगा। क्या होगा, फ्लूइड वॉल्यूम एक्सेस होगा। बाकी की ये जो तीन कंडीशंस आपके सामने दी गई है, इलियोस्टोमी की कंडीशन दी गई है, डायूरेटिक्स दी गई है और जीआई सक्शनिंग दी गई है, तीनों कंडीशन में ही क्या होगा फ्रेंड्स, फ्लूइड वॉल्यूम डेफिशिएंट होगा। क्या होगा, डेफिसिट होगा इन तीनों कंडीशंस में ही। अगर इलियोस्टोमी कर रहे हैं या फिर आपको जीआई सक्शनिंग कर रहे हैं या फिर डायूरेटिक्स दे रहे हैं, तो तीनों कंडीशन में ही क्या होगा फ्रेंड्स, फ्लूइड वॉल्यूम डेफिशिएंट होगा। सिर्फ और सिर्फ जो रीनल फेलियर की कंडीशन है उसी के अंदर फ्लूइड वॉल्यूम एक्सेस होगा। तो यहाँ पे यहाँ पे आपको एक्सेस का क्वेश्चन भी बन सकता है कि which condition risk for fluid volume deficit except. ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपको आ जाए कि कौन सी कंडीशन है जिसमें किसी एक को छोड़ के और फ्लूइड वॉल्यूम डेफिशिएंट हो सकता है, तो भी आपका आंसर क्या जाएगा, रीनल फेलियर ही जाएगा, क्योंकि इसी में क्या होता है, फ्लूइड वॉल्यूम एक्सेस होगा, बाकी सभी में क्या होगा, फ्लूइड वॉल्यूम जो है वो क्या होगा, फ्लूइड वॉल्यूम लॉस होने के चांसेस होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे राइट आंसर होगा वो क्या होगा, option B is right answer. Next question है फ्रेंड्स आपके लिए, A nurse is caring for a patient who has been taking diuretic on a long-term basis. The fluid volume deficit, deficit is suspected. Assessment finding would be noted in a patient with this condition. ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे क्या होगा कि एक नर्स है जो क्या कर रही है, एक पेशेंट है जो डायूरेटिक्स है वो कंटिन्यू ले रहा है जिसके अंदर फ्लूइड वॉल्यूम डेफिशिएंट हो रहा है, तो उसके लिए एक नर्स है वो कौन सी कंडीशन है जो उसको नोट कर सकती है, असेस कर सकती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे क्या होगा, तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा फ्रेंड्स, ऑप्शन ए के अंदर है रेल्स, ऑप्शन बी के अंदर है बीपी, ऑप्शन सी के अंदर है हिमेटोक्रेट और ऑप्शन डी के अंदर है सीवीपी। सीवीपी क्या होता है फ्रेंड्स, सेंट्रल वेनस प्रेशर। क्या होता है फ्रेंड्स, सेंट्रल वेनस प्रेशर। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, फ्लूइड वॉल्यूम डेफिशिएंट हो रहा है उस कंडीशन के अंदर क्या हो रहा है फ्रेंड्स, एक नर्स है वो कौन सा असेसमेंट है वो करेगी, क्या फाइंडिंग करेगी, तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए फ्रेंड्स। यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, सेंट्रल सॉरी राइट आंसर होगा वो क्या होगा, सेंट्रल वेनस प्रेशर है वो उसको असेस करेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, सीवीपी। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थे आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपकी जो इम्पोर्टेंस एग्जाम्स हैं जिनमें आपका गवर्नमेंट जॉब लगने के सिलेक्शंस होने के चांसेज हैं, उनके लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। तो फ्रेंड्स हम आपके लिए रोज़ एक वीडियो लेकर आते हैं जिसमें वही क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आते हैं जो बार बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो आप हमारा वीडियो पूरा देखिए और इसको लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ में आप बेल आइकन भी आप बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको क्या हो, जब भी हमारा वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत मैसेज मिल जाए और आप अपना जो क्वेश्चन है उनको सॉल्व कर सकते हैं, कर सकें। और हाँ फ्रेंड्स, आप हमारे लिए, हम आपके लिए और कैसा वीडियो लेकर आए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा, ताकि हम आपके लिए और से अच्छे से अच्छे वीडियोज़ है वो लेकर आ सकें। Thank you friends, thank you so much.